के शौता वहनों से केवल इतना सनिवेदा नेकि जुषित में को ज्सान जमीन को जिस जायजात को आप बनाना चाहते हैं जिस प्लांट को आप निश्वित करना चाहते कई-कई घ़र से कराए ned करा ये में करते कई पर दो सब्सक्राइब और अगर टिम्हर हमें सोके नहीं और गर्रक सत्री को नहीं नहीं नियुक्त होती थी लक्ष्मी की कमाते कम थै Microsoft की जिन्दगी जीते थे सुख में जीवन जीते थे आज के जमाने में बेटा कमारा बहु कमारी पोता कमारा पोती कमारी दादा कमारा सारा घर कमारा उसके बाद भी सुख और सम्रत्ति और शांकी नहीं है उसके बाद भी आनंद की अनुभूती नहीं है उसके बाद भी हमेश वो पर वह ईतना सा है कि आपने मकान का निरमान करा या वास्तु सास्त्री को बुलाया, इंजीनियर को बुलाया, सब थेकेगार को बुलाया, सब को बुलाकर मकान, प्लाट, जमीन, जाइदा सब दिखवाया, पर आपने उस भूमी पर पदम पुराण करती है, धेनु मानस करती है, इसकंद पुराण करती है, कि उस प्लाट पर कि गाय उस जगा से सारी इंद्रियों को आनंदित दे कर सुख प्रदान कर देती है उस जगा के सारी रोग बिमारी तश्ट तकलीप दुख को गौमाता खीची कौमाता जिसी जगत में कोई नहीं हो सकता हाथ में घड़ी नहीं बांती गवमाता पर चार वजजे खड़ी घड़ी मिलती दीन वज़ा जेता है तो थीन वज़ याश्ट दरवाजे पर मिल जाती है देड़ वजे वरहन दोगे तो देड़ वजए ही मिलेगी एक बच्टार इसमेड पर मिलेगी तो इस गड़इ को और छहीं और यह समय पर आज क्यों GO कि भगवान में और उसको इससा बनाया कि आज के युग में हम ये, सुचते हैं, कि आज सफ्थरी को भूला लें, वो ये बता दे, हमने ये फ्लेट बनाया, हमने ये ये मकान बनाया, इसके इच्छत कैसी, इसका कमरा कैसा, वो बता देगा, सब कुछ पता देगा, उसके बाद भी लोगों क्या सुख नहीं है, उसक कोई घर का है जिसने कुछ कर दिया अब इसको याद आया पंदरा दिन पहले मेरी जठानी से लड़ाई हुई थी उसी नहीं कुछ कर रहा हो अब बताओ बाबा जी ने आपस में ऐसा बीज वो दिया कि घर और जुड़ा हुआ था तो तूड़ गए कोई बाबा जोगी सन्या किसी तपस्वी साधक उपासक कभी नहीं कहता कि घर का है हमेशा याद रखो संसार में किसी की सामर्थता नहीं है कि कोई आपका बुरा कर दे किसी की सामर्थता नहीं कि आपका बुरा कर दे बस आपका बुरा आपका किया हुआ कर्म करता कोई दूसरा नहीं कर से लेक आजे पे तो 14 दिन तक नीज नहीं आई CCTV केमरे में देखो कुन पठके गया मेरे को तो तो तीन दिन से संग का होरी पड़ोसन अब बता जब केमरे में देख लिया तम मालूम पड़ा विचारा साइकल वाला सब्जी लेके जा रही है था उसके घर पे और निबू पोले तिन स सोई आराम से की पड़ोसन ने कुछ ने किया ना जाने किस ने क्या विध्या कर दी ना जाने कौन ने कौन सा टोना मार दिया केवल एक दिवाल एसी होती है जहां पर हनमान जी का चित्र लगाया जाता है कि चाहे तुम परवत उठाने वाला चित्र लगाओ हनमान जी का चाहे बिड़े हुए लगाओ चाहे रमाइन पढ़ने वाला लगाओ चाहे राम नाम जपने वाला लगाओ चाहे लच्मन को संजीवनी देने वाला लगाओ चाहे मोन मुद्रा में लगाओ चाहे स्तूती मे में लगा दो चाहे भजन में लगा दो हनमान जी का कोई भी चित्र लगता है तो ना पूरा में लगेगा ना पश्ची में लगेगा ना दक्षिण में लगेगा हनमान जी अगर चित्र लगता है तो उत्तर की दिवाल में दक्षिण को देते हुए लगता है केवल एक ही स्था जातार, उसी तरह अनमान को उत्तर में विराज मान करकर दृष्टे जनुक्सला स्थाaina कि गर्म हमंदी के जितने फोटो होते हैं उसको देवल जिसा में लगा व स्था皆さん मे लगा बिठाते हैं और फुन की और ौनकि दृष्टी अहर छेए जक्षिन के औरुमका मुखुना चाहिए क्यों है और अगर व्यक्तिके जीवन में कोई तीन ते सब्सक्रा जीमारी आने वा नहीं। तो शास्त लगता है वो दिशा दक्षिन से ही बंगा है यहां संपूर्ण परिवार के साथ यमराज अपने आनंद में निवास करता है और जब हमारे गर में हम यह नहीं करें कि आप धन्मान जी का फोटो लगा हम यह भी नहीं करें आपके गर में हो और आपने अगर विराजमान करकर रखा है किसी दिशा में तो हमारा तो निवे दन रहेगा आभी तक आपने जैसा रखा रखा पर एक बार दिशा बदल कर दिखना कि रोग बिमारी तष्ट दुख तकलीफ में आपको लाग मिला कि नाम हनमान जी ने केवल तक्षिन दिशा क और अगर मुख करकर विराजमान कर दिया खोटों यी विराज़े दिया हम यह नहीं कहेंगे आपसे कि आप बजार से फुटकोरित के लाग फिर लगाँ नहीं आपके घर में ऊपर जो जल चड़ाया जाता है उसकी जलाधारी उत्तर में जाता है है ऐ यह जोंग के तो अज भी त linen को in the love k कुल्सी के क्या रहे के नीचे शंकर जी कर शिवलिंग रख दिया जाता संखAL प apron भगवान शिवल जो जल जा रहा है वह उत्तर की ओरता है और हनमान जी को उतर में विराजमान करकर मुगदख्ञंद की ओर क्यों प्रबल दिशाओं में उत्तर और दक्षिन ये जो दो दिशाएं इनको साधने के लिए कोई देवता आगे नहीं है अगर इन दिशाओं को कोई साधने वाला है तो किवले का देवदीदे महादेव लुक्षिन हो सकता कालता हरण करने लाला वह महांकाल ही हो सकता है कि शंकर का यह कवतार है हनमान जी मारा है हनमानुजी से का तुम दच्छन की ओर दिशा पर समालिये शिव जी कहते है मेरा जल जब उत्तर की ओर जाएगा तो इस दिशा को मैं समाल जिंता ना कर दो किसी लड़का और लड़की का विवा नहीं हो रहा हूँ 30 साल हो गए 32 साल हो गए 34 साल हो गए लड़का लड़की का विवा नहीं हो रहा हूँ बहुत टेंशन है माता था कोई मंगली है कोई मंगली है कोई मंगली है कोई मंगल है संबंद होई मीरा बहुत प्रयास करें चार विशा का स्मर्ण करिए पूरा पश्ची मुत्तर दक्षिंगें हतेली पर आटे का दीप लगाईए घी भर लीजिए और चार वत्ति उसमें अलग-अलग रख लीजिए थोड़ा सा पीला चावल भल्दी में करकर उसमें डालना है जो लड़का लड़की का विवा करना उसी के हाथ में देना है और देव उठनी एकाद अशी के दिर जिस जगहा पर तुलसी सालिग्राम का आप उजन करते हो गन्ये के नीचे एक के नीचे तुलसी का क्यारा रकर उजन पापर भगवान शिप और भगवान नारेण का नाम लेकर उस दिये को रधबा दीजिए और वहीं कर हल्दी का तिलक उस लड़का या लड़की का कर दीजिए और उसके हाथ में थोड़ी सी हल्वी लगा दीजिए मारा दाई महीने तीन महीने तो बहुत